स्वयं सहायता समूह की महिलाओं को मेरे तरफ से नमस्कार। आप सभी को हमारे Prerana tv Channel के तरफ से भी दीदी नमस्कार। अगर अभी तक आपने हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है दीदी, तो जल्द ही सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आप सभी को DNRLM से जुड़ी उसके साथ साथ केंद्र सरकार के द्वारा जो भी योजना चलाई जाएगी सबसे पहले आप सभी दीदियों को अवगत कर दिया जाएगा। तो आप सभी दीदियों से निवेदन है कि आप हमारे Prerana tv Channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर दीदी आप पहले से ही DNRLM में जुड़ी हैं तो आपसे निवेदन है कि पंचसूत्र का पालन करना बिल्कुल ना भूलें। साप्ताहिक बैठक, साप्ताहिक बचत, आंतरिक उधार, समय ऋण वापसी, लेखा जोखा, इन पंचसूत्रों का करें पालन और अपने समूह को रखें सक्रिय, क्योंकि सक्रिय समूह को ही योजनाओं का लाभ दिया जाता है और वरीयता भी मिलती है। तो चलिए दीदी, ज़्यादा ना बात करते हुए मेन टॉपिक की तरफ आते हैं। जैसा कि आपने हमारे थंबनेल में देखा है, वीडियो को छोड़कर दीदी बिल्कुल ना जाए, अंत तक देखती रहें। आप सभी दीदियों को अवगत करा दें कि UP Free Laptop Yojana, जी हाँ, अगर आपके घर में कोई है बच्चे तो इस वीडियो को बिल्कुल छोड़ के ना जाए। UP Free Laptop Yojana चल रहा है दीदी, जी हाँ, UP Free Laptop Yojana online registration form की इंतजार कर रहे Uttar Pradesh राज्य के होनहार महिला पुरुष अभ्यर्थियों के लिए खुशखबरी है। दरअसल हाल ही में Uttar Pradesh सरकार ने Uttar Pradesh राज्य के प्रतिभाशाली छात्र छात्राओं के लिए UP Free Laptop Yojana 2021 का शुभारंभ किया है, जिसके अंतर्गत Uttar Pradesh राज्य के दसवीं, बारहवीं, आईटीआई, डिप्लोमा, ग्रेजुएट पास को यूपी सरकार द्वारा निःशुल्क लैपटॉप प्रदान किया जाएगा। आज सभी दीदी को अवगत कर दूं कि मिली खबर के मुताबिक यूपी सरकार द्वारा UP Free Laptop Yojana registration form प्रक्रिया जल्द ही शुरू करने वाली है। UP Free Laptop Yojana से जुड़ी संपूर्ण जानकारी आपको आगे पूरी वीडियो जरूर देखें। UP Free Laptop Yojana सबसे पहले दीदी जानते हैं योजना का नाम क्या है। UP Free Laptop Yojana है। घोषणाकर्ता कौन है? यूपी सरकार, जी हाँ, हमारे योगी आदित्यनाथ। और लाभार्थी कौन है? जी हाँ, लाभार्थी की संख्या एक करोड़, जी हाँ, तो समझ जाइए दीदी, हर घर में लैपटॉप जाने वाला है। Uttar Pradesh, जी हाँ, उद्देश्य क्या है? शिक्षा के क्षेत्र को आगे बढ़ाना, क्योंकि कोविड नाइन्टीन की वजह से दीदी सभी बच्चे ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, इसके लिए इस योजना का शुभारंभ किया गया। वर्ष 2021। आवेदन प्रक्रिया कैसे है? ऑनलाइन है। स्थान कौन सा है? Uttar Pradesh.
UP Free Laptop Yojana की पात्रता, जी हाँ, इसके पात्र कौन बच्चे होंगे, इस वीडियो को जरूर देखें। UP Free Laptop Yojana 2021 के लिए अभ्यर्थी को Uttar Pradesh राज्य का मूल निवासी होना चाहिए। इसके साथ ही दीदी मान्यता प्राप्त, ध्यान दें प्राइवेट नहीं, मान्यता प्राप्त संस्था से दसवीं बारहवीं आईटीआई डिप्लोमा ग्रेजुएट पास होना चाहिए। आइए जानते हैं दीदी कुछ दस्तावेजों के बारे में। जी हाँ, UP Free Laptop Yojana महत्वपूर्ण दस्तावेज कौन-कौन से लगेंगे। आधार कार्ड, निवास प्रमाण पत्र, दसवीं तथा बारहवीं की marksheet, passport size photograph, mobile number. और ऐसे करें दीदी आवेदन आप सभी। उम्मीदवारों को 70% से 80% या उससे अधिक अंक प्राप्त करना चाहिए। जी हाँ, आवेदक का college में एडमिशन प्रकार रेगुलर होना चाहिए। free laptop Yojana क्या है? जी हाँ, यूपी मुफ्त लैपटॉप वितरण योजना Uttar Pradesh सरकार द्वारा राज्य के मेधावी छात्रों के लिए चलाई जा रही है। योजना के तहत छात्रों को बिना कोई शुल्क लिए ही लैपटॉप दिए जाएंगे। free laptop Yojana में आवेदन कैसे कर सकते हैं? फिलहाल सरकार ने आवेदन की कोई भी ऑनलाइन प्रक्रिया जारी नहीं की है। जैसे ही सरकार द्वारा कोई भी ऑनलाइन प्रक्रिया जारी की जाती है तो आप सभी दीदियों को हमारे Prerana tv Channel के माध्यम से दे दी जाएगी कि आपको कैसे अप्लाई करना है, कहाँ अप्लाई करना है, कैसे फॉर्म भरना है और कैसे आप यह सुविधा ले सकते हैं। तो इसलिए हमारे हर वीडियो को देखते रहें, बिल्कुल छोड़े ना, क्योंकि जैसे ही ये लॉन्च होता है, वेबसाइट आती है, आपको हम तुरंत अवगत दीदी करा देंगे। बातों का आप लोग ज़रूर ध्यान रखें। इस मुफ्त लैपटॉप योजना में क्या दसवीं पास छात्र पास होंगे? इसका मतलब है नहीं। फिलहाल केवल बारहवीं पास छात्रों को इस योजना के तहत लाभ मिलेगा जो college में एडमिशन लेने जा रहे हैं। हाँ जी हाँ दीदी, दसवीं पास होंगे तो ग्यारहवीं में एडमिशन तो होना ही है ना, इस बात का आप लोग ध्यान रखें, बिल्कुल आप लोग भ्रमित ना हों। किन छात्रों को योजना के तहत लैपटॉप दिए जाएंगे? बारहवीं पास छात्रों को ही योजना के तहत फ्री लैपटॉप प्रदान किए जाएंगे। योजना में registration करने के लिए क्या कोई फीस जमा करनी होगी? कुछ सवाल जो दीदी सभी लोग करते हैं उसके बाद में आपको उत्तर आज दिया जा रहा है। नहीं, योजना में आवेदन करने के लिए कोई भी फीस जमा करने की आवश्यकता नहीं है। यह registration प्रक्रिया बिल्कुल निःशुल्क है।
Uttar Pradesh free laptop वितरण योजना क्या फेक है? तो आप सभी को अवगत करा दूँ, जी नहीं, बिल्कुल नहीं, यह योजना फेक नहीं है। हालांकि यह सरकार का एक चुनावी वादा है जिसकी घोषणा हाल ही में सीएम योगी जी द्वारा की गई थी। लैपटॉप कितने परसेंट वालों को मिलेगा, यह भी दीदी सवाल आता है। तो जो भी छात्र सत्तर, अस्सी या उससे अधिक अंक प्राप्त करते हैं और college में प्रवेश कर लेते हैं, जी हाँ, ग्यारहवीं में एडमिशन करा लेते हैं, उन्हें लैपटॉप वितरण किए जाएंगे। तो आप सभी को अवगत करा दूं, जो बच्चे हाई स्कूल पास किए हैं तो ग्यारह में दीदी एडमिशन होगा ही होगा, वो बच्चे पढ़ेंगे तो उन्हें लैपटॉप भी मिलना ही सुनिश्चित है। क्योंकि आप सभी जानती हैं कि कोरोना आ जाने के बाद से सभी बच्चे स्कूल जाना बंद हो गया है, पढ़ाई काफ़ी डिस्टर्बिंग में डिस्टर्बिंग हो गई है और पढ़ नहीं पा रहे हैं बच्चे। तो इसलिए सरकार इस योजना को लॉन्च की है, सभी बच्चों को लैपटॉप देना चाहती है, क्योंकि अगर हर बच्चे के पास लैपटॉप रहेगा तो जो है सब बच्चे पढ़ पाएंगे। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको अधिक जानकारी चाहिए तो वीडियो को आप लोग बराबर देखते रहिए, क्योंकि आने वाले वीडियो में आपको मैं ज़रूर बताऊंगी कि आप कैसे अप्लाई करके यह लाभ ले सकते हैं। तो चलिए दीदी आज के वीडियो में बस इतना ही। जाते जाते फिर एक बार कहना चाहूँगी कि आप लोग अगर डी आप लोग अगर दीदी डी एन आर एल में जुड़े हैं तो पाँच सूत्र का पालन बिल्कुल करना भूलिएगा नहीं। जी हाँ, बैठकें, बचत, लेन देन, वापसी और लेखा जोखा बराबर दीदी करते रहिए। तो चलिए आज की वीडियो बस इतना ही, धन्यवाद। जाते जाते एक बार और कहना है कि अगर इस वीडियो को देखने वाली दीदी ग्रामीण इलाकों से हैं तो यह चैनल आपके लिए है, Prerana tv channel. अगर आप शहर में रहती हैं तो आपके लिए भी कर दूँ, ये वीडियो आपके लिए ज़रूर है, लेकिन ये चैनल आपके लिए नहीं है। आपके लिए चैनल बनाया गया है Prerana tv channel शहरी। आप Prerana tv channel शहरी को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें अगर आप शहर में रहती हैं, क्योंकि उस चैनल पर दीदी आपको राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन से जुड़ी हर प्रकार की जानकारी दी जा रही है। जी हाँ, डे एन यू एल एम से जुड़ी जानकारी दी जा रही है। तो आपसे निवेदन है कि अगर आप शहर में रहती हैं तो आप हमारे दूसरे चैनल Prerana tv channel शहरी को जरूर सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद। जय आजीविका।